अपने बॉलीवुड करियर में सबसे ज़्यादा हिट फिल्में देने वाली बॉलीवुड की मस्तानी deepika padukone, जिन्होंने बॉलीवुड में लाखों दिलों पर राज कर रखा है। उनकी कई ऐसी फिल्में हैं जिन्होंने कमाई के मामले में सभी को पीछे छोड़ दिया। Deepika ने ओम शांति ओम से बॉलीवुड में डेब्यू किया। इसमें वो शाहरुख खान के ऑपोजिट थी। ये फिल्म इतनी सफल रही कि Deepika की सफलता सीढ़ियाँ चढ़ती हुई चली गई। उसके बाद एक के बाद एक सुपरहिट मूवी देने वाली Deepika ने कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। उन्होंने अब तक करीब 30 फिल्में की है, जिनमें से ज़्यादातर बॉक्स ऑफिस पर कमाल दिखा चुकी है। लेकिन एक मूवी है जो कि आज तक उनके लिए सबसे बड़ी गलती है, उसका जिक्र Deepika ने किया। एक इंटरव्यू के दौरान Deepika ने उस फिल्म का जिक्र किया जो कि उनकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी भूल थी उनके हिसाब से। नेहा धूपिया के शो में अपनी बहन के साथ आई deepika padukone ने इस बात का जिक्र किया था कि Akshay Kumar के साथ आई उनकी एक मूवी उनकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। जब नेहा ने Deepika से एक प्रश्न पूछा कि ऐसी कोई फिल्म है जिसे साइन करके आपको बेहद अफसोस हुआ हो, तो इस बात पर Deepika ने जवाब दिया, चांदनी चौक टू चाइना। इसमें Deepika ने डबल रोल प्ले किया था। चांदनी चौक टू चाइना को निखिल आडवाणी ने डायरेक्ट किया था। उनका कहना था कि चांदनी चौक टू चाइना करना उनकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी भूल थी। अगर उनको एक मौका मिले कि वो अपनी ज़िंदगी में पीछे जाकर कुछ सही करना चाहेंगी, तो वो चाहेंगी कि वो अपनी ज़िंदगी से उस फिल्म के पन्नों को हटा दे। इसके बाद Deepika की कई फिल्में आई जो कि उन्हें कामयाबी के पायदान पर ऊपर पहुंचाने में कामयाब रही, जैसे पद्मावत, चेन्नई एक्सप्रेस और हैप्पी न्यू ईयर। Deepika की ये तीनों फिल्में 200 करोड़ क्लब में रहीं। वहीं रेस टू, रामलीला, बाजीराव मस्तानी और ये जवानी है दीवानी 100 करोड़ क्लब में शामिल है। पद्मावत के बाद Deepika अब विशाल भारद्वाज की फिल्म सपना दीदी में नजर आने वाली है। अपने बॉलीवुड करियर में वैसे Deepika ने अधिकतर सफल मूवीज देकर अपने फैंस को कभी भी दुखी नहीं किया है। अपने स्टाइल और अपने फैशन के कारण भी Deepika सभी का दिल जीतती हुई नजर आती है। Deepika के इंडस्ट्री में बहुत सारे फैंस हैं। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, Deepika का बॉलीवुड के सुपरस्टार Akshay Kumar के बारे में ऐसा कहना सही है या गलत? आपकी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ख़बरों के लिए सब्सक्राइब करें बॉलीवुड जंक्शन।